हरियाणा के चंडीगढ़ में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में कई अहम फैसले लिए गए हैं। आपको बता दें कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक हुई। मनोहर लाल की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में हरियाणा उद्यम एवं रोजगार नीति 2020 को स्वीकृति प्रदान की गई है। इस नीति का उद्देश्य प्रदेश में एक लाख करोड़ रुपए से अधिक का निवेश आकर्षित करना और पाँच लाख रोजगार पैदा करना है। इस नीति में आपूर्ति श्रृंखला, विद्युत गतिशीलता, कृषि तकनीक, ग्रीन मैन्युफैक्चरिंग, जलवायु परिवर्तन, स्वास्थ्य एवं फार्मा और विकास के लिए अन्य नए अवसरों में उभरती प्रवृत्तियों का ध्यान रखा गया है। निवेशकों को सेवाओं की समय पर डिलीवरी सुनिश्चित करने के लिए हरियाणा सेवा का अधिकार अधिनियम 2014 में 41 नई सेवाओं को शामिल किया जाएगा। अतिरिक्त 36 नई सेवाओं के एकीकरण में सिंगल विंडो सिस्टम को और मजबूत किया जाएगा। औद्योगिक विकास के आधार पर राज्य को चार श्रेणी खंडों में विभाजित किया गया है। ए श्रेणी ब्लॉक में औद्योगिक रूप से विकसित क्षेत्र, बी श्रेणी के ब्लॉक में मध्यवर्ती विकास के क्षेत्र, जबकि सी श्रेणी के ब्लॉक में औद्योगिक रूप से पिछड़े क्षेत्र शामिल हैं। इसी तरह डी श्रेणी के ब्लॉक में औद्योगिक रूप से अति पिछड़े क्षेत्र शामिल हैं। इन श्रेणी ब्लॉक में ग्रेडेड प्रोत्साहन प्रदान किए जाएंगे। इस नीति में सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम क्षेत्र के विकास और उनका कारोबार बढ़ाने पर विशेष बल दिया गया है। इसमें एमएसएमई के एक विनियामक से एक मददकर्ता या फैसिलिटेटर के रूप में आदर्श बदलाव लाने की परिकल्पना की गई है। राज्य सरकार ने वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनने में एमएसएमई क्षेत्र की सहायता के लिए कई पहल की हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में घर द्वार पर युवाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए सूक्ष्म उद्यमों की सहायता के लिए इस नीति के तहत हरियाणा ग्रामीण विकास योजना शुरू की जाएगी। वहीं मंत्रिमंडल की बैठक में हरियाणा शहरी क्षेत्रों का विकास और विनियमन अधिनियम 1975 और नियम 1976 लाइसेंस का माइग्रेशन आदि में संशोधन के संबंध में एक प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की गई है। संशोधन के अनुसार अब लाइसेंस के माइग्रेशन के मामले में कॉलोनाइजर को भुगतान की तारीख तक अर्जित ब्याज के साथ बकाया नवीकरण शुल्क का भुगतान करना होगा। वहीं नगर परिषद अंबाला सदर की इकसठ कनाल और तेरह मरला भूमि गांव चांदपुरा जिला अंबाला में राजकीय होम्योपैथिक कॉलेज एवं अस्पताल की स्थापना हेतु चवालीस लाख रुपए प्रति एकड़ के मौजूदा कलेक्टर रेट तथा 120 रुपए प्रति वर्ग गज के विकास शुल्क के साथ आयुष विभाग को हस्तांतरित करने के शहरी स्थानीय निकाय विभाग के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की गई। बैठक में वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारियों के पदों को हरियाणा लोक सेवा आयोग के दायरे से बाहर निकालकर इन पदों की 25% सीधी भर्ती उसी विभागीय उच्चाधिकार प्राप्त चयन समिति के माध्यम से करने की मंजूरी दी गई।
हरियाणा सरकार ने ग्राम पंचायतों के वित्तीय संसाधनों को बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा की गई बिजली की खपत या भारत सरकार द्वारा किसी रेलवे के निर्माण, रखरखाव या संचालन में की गई खपत या कृषि उपभोक्ताओं द्वारा की गई बिजली खपत को छोड़कर राज्य में ग्राम पंचायतों की सीमा के भीतर किसी भी उपभोक्ता द्वारा की गई खपत के लिए बिजली के बिल पर दो प्रतिशत की दर से पंचायत कर लगाने का निर्णय लिया है। ये पंचायत कर उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम और दक्षिण हरियाणा बिजली निगम द्वारा संग्रहित किया जाएगा और इसका भुगतान उसी तरीके से किया जाएगा जैसे कि राज्य सरकार को देय बिजली का शुल्क भुगतान किया जाता है तथा इसे संबंधित ग्राम पंचायत को जमा करवाया जाएगा। बैठक में हरियाणा विद्युत ठेकेदार लाइसेंस योग्यता प्रमाण पत्र तथा वायरमैन परमिट नियम 2020 बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। बैठक में करनाल, पानीपत और शाहबाद चीनी मिलों में नई चीनी संयंत्र और इथेनॉल संयंत्र स्थापित करने के लिए 235 करोड़ रुपए के सावधि ऋण हेतु राज्य सरकार की गारंटी प्रदान करने की स्वीकृति दी गई। बैठक में जिला रेवाड़ी में 9.500 किलोमीटर पर जावरा गोदाना सड़क पर नए टोल पॉइंट की स्थापना को स्वीकृति प्रदान की गई। बैठक में दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड को ऋण सुविधाओं की स्वीकृति के लिए वाणिज्यिक बैंकों के पक्ष में 900 करोड़ रुपए की राज्य सरकार की गारंटी प्रदान करने की स्वीकृति प्रदान की गई। वहीं बैठक में राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्त एवं विकास निगम के लिए राज्य सरकार की ब्लॉक गारंटी सीमा को एक करोड़ रुपए से बढ़ाकर दो करोड़ रुपए करने की स्वीकृति प्रदान की गई। हरियाणा सरकार ने जिला गुरुग्राम में नए नगर निगम मानेसर का गठन करने का निर्णय लिया है, जिसमें साथ लगते उनतीस गांव को शामिल किया जाएगा।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.